Hello Friends, सो आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कुछ मिस्टेक्स की जो हम Traders करते हैं, और सिर्फ beginners ही नहीं, कुछ एक्सपीरियंस Traders भी ये मिस्टेक करते हैं, या फिर आप बोल सकते हो पार्ट टाइम Traders होते हैं, या फिर रेगुलर ट्रेडर नहीं होते जो, या फिर इनको कुछ, कुछ साल का ही एक्सपीरियंस होता है, वो ये मिस्टेक मोस्टली करते हैं। तो सिर्फ beginners ही नहीं, कुछ जो ऑलरेडी trading कर रहे हैं वो भी ये मिस्टेक्स करते हैं। तो क्या आपने कभी किसी से पूछा है कि ये ट्रेड मैंने ले लिया, अब इसमें मैं क्या करूं, या फिर मैंने अब ये ट्रेड ले लिया, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, अब मुझे क्या करना चाहिए? क्या आपने कभी भी किसी और से जाके ये पूछा है कि मेरी ट्रेड में अब मुझे क्या करना चाहिए? अगर आपने पूछा है तो इट मीन्स आपने जो मैं ये छह मिस्टेक्स डिस्कस करने वाला हूँ, इनमें से कुछ ना कुछ मिस्टेक्स आपने की होगी। आई होप आपने ये मिस्टेक्स की हो और आप उसको सोल्व कर पाए हो। अगर नहीं कर पाए तो मैं इनके मिस्टेक्स के साथ साथ इनका सॉल्यूशन भी डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले पहला हमारा, अगर मैं देखता हूँ जो भी हमें मिस्टेक करते हैं लोग, एसएल stoploss ही नहीं लेते। तो काफी बार ऐसा मैंने देखा है कि किसी ने Entry कर ली, एक स्टॉक चल रहा है, फर्स्ट डे चला, सेकंड डे चला। मैं एक एग्जांपल के लिए भी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, अगर मेरे पास होगा तो ठीक है। मान लीजिए एक स्टॉक है यही कि देखा जिसने फर्स्ट डे भी चल रहा है, सेकंड डे भी चल रहा है, थर्ड डे भी चल रहा है, उसके बाद लगता है कि यार पता नहीं है तो कभी रुकेगा ही नहीं, या तो आज ये अब तो बस तीन गुना चार गुना पांच गुना होने वाला है, ये टेन एक्स होने से पहले रुकेगा ही नहीं, क्योंकि ये तो इतना अच्छा चल रहा है, फिर भागा है, फिर गैप के साथ फिर से निकला है यहाँ पे, ठीक है, ये तो तीस परसेंट और सौ परसेंट हो जाएगा। लेकिन अब जैसे ही यहाँ पर कोई Entry करता है थर्ड डे, उसके बाद देखता है एक बड़ी रेड कैंडल, अब वो सबसे जाके पूछता है कि अब मैं क्या करूं, क्या मुझे निकल जाना चाहिए, रुकना चाहिए? क्योंकि उसका जो Entry का लॉजिक था वो सिर्फ ये था कि ये बढ़ रहा है, तो जो चीज़ बढ़ रही है वो तो कभी घटेगी भी, या फिर जो चीज़ ऊपर जा रही है वो तो कभी नीचे भी गिरेगी। ये ऐसा तो कभी भी किसी भी स्टॉक में ऐसा नहीं हुआ होगा कि सिर्फ ऊपर ही चलता रहे और आज तक वो ऊपर ही है। अगर रुचि सोया की बात करें तो नीचे से शुरू हुआ था, वो गया था ऊपर, लेकिन उसके बाद वो भी तो पूरे, अ, बिल्कुल लोअर सर्किट में गिरा था ना। तो इसी तरह से क्या होता है, Entry का आपका लॉजिक नहीं है, और आप इसमें अगर Entry कर रहे हो तो आपका एक लॉजिकल Stoploss क्या बनता है, मैं बोलता हूँ ये Stoploss बनता है। आपने Entry की है टू एटी नाइन पे और आपका Stoploss है सपोज वन एटी नाइन, तो क्या सौ रुपये का Stoploss यानी आपका ऑलमोस्ट थर्टी थ्री परसेंट का क्या Stoploss होगा यहाँ पे, ठीक है। आप ए, आप इसको अगर इन केस आप बोलते हो कि नहीं मैं तो अपनी कैपिटल के हिसाब से वन परसेंट ले लूंगा इसका वन परसेंट, तो आप वन परसेंट में अगर कोई क्वांटिटी भी लोगे तो उसका रिटर्न भी क्या लोगे आप, उसका रिटर्न यानी आपको शायद वन परसेंट आ गया, पॉइंट फाइव परसेंट आ गया, आपके टोटल कैपिटल का अगर 0.5 परसेंट या 0.25 परसेंट अगर रिटर्न आ भी गया इसमें, एक दिन और ऊपर चल गया, तो वो क्या ही आया, उसमें ट्रेड क्या ही ली। यानी आपने पचास रुपए के प्रॉफिट के लिए क्या आप सौ रुपए का Stoploss रखोगे? ऐसा तो नहीं। तो Stoploss नहीं लेते, सिर्फ ये भाग रहा है चल रहा है तो ले लेता हूँ यार, पता नहीं और कितना ऊपर जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देखो ये इन दिनों में फर्स्ट डे चला, सेकंड डे, थर्ड डे, फिर तो लगा नहीं यार ये तो अपना लाइफ टाइम हाई ब्रेक कर रहा है, ये तो पता नहीं रुकेगा नहीं रुकेगा, एक काम करते हैं अब ये यहाँ पे एंटर करके बैठ जाते हैं। लेकिन किसी ने यहाँ एंटर किया होगा, उसके बाद lower circuit, lower circuit, lower circuit, lower circuit, तो उस टाइम पे उसने Stoploss ही नहीं सोचा, लेकिन अब सोच रहा है कि अब क्या करूँ, कहाँ निकलूं। अगर उसने वेल डिफाइंड सोच लिया होता कि ये मेरी Entry ही नहीं बनती, या तो मैं Entry करता हूँ इस कैंडल में तो मेरा ये Stoploss है तो मैं इसको राइड करता, लेकिन अगर को आप यहाँ एंटर कर रहे हो तो आपका Stoploss ही नहीं बनता। आप या तो क्या करोगे, आप एक जस्ट एक बेट करने वाले हो कि इसका अगर डे का लो मेरा ब्रेक किया तो मैं एग्जिट कर जाऊंगा, तो वो भी तो एक Stoploss है ना, तो आप लेके चल रहे हो ना Stoploss, लेकिन आप सिर्फ ये एंटर कर रहे हो कि अब ये तो पता नहीं रुकेगा नहीं रुकेगा, और उसके बाद फिर आप जैसे ही रिवर्स होता है तो आप बिल्कुल क्लूलेस हो जाते हो कि पता नहीं अब मुझे क्या करना है, कुछ आइडिया नहीं है मुझे। तो फर्स्ट मिस्टेक ये होती है, हमेशा Entry से पहले ही Stoploss देखना है। अगर आप यहाँ पे देख रहे हो Entry कर रहा हूँ तो मेरा Stoploss क्या होगा, आपको ये नहीं देखना है कितना प्रॉफिट हो सकता है ये पांच दिन चलेगा, तो आपको ये देखना है कि कल ही अगर ये रिवर्स हो गया तो मेरा Stoploss क्या होगा। कोई भी, आप कोई भी चार्ट उठाओ, ठीक है। वापस हम एस सी एल पे चलते हैं, थोड़ा सा आज ये स्लो है हमारा ट्रेडिंग व्यू, ठीक है। मैं इस पे Entry कर रहा हूं तो मेरा Stoploss क्या बनता है, या तो ये बनता है या ये बनता है। आप जिस तरह के ट्रेडर हो आपको देखना है कि मेरे को इसको राइड करना है, तो आप थोड़ा बड़ा Stoploss यानी एक प्रॉपर Stoploss ले सकते हो। आपको दिखना है कि नहीं यार आज चला है, मुझे देखना है कि ये अप, मतलब ये रेसिस्टेंस तक जाता है या फिर अगर नहीं जाता तो मैं एग्जिट कर जाऊंगा। तो मैं Stoploss, कुछ लोग डे लो को Stoploss लेते हैं, कुछ लोग नेक्स्ट डे इस वीक को ले लेंगे, कुछ लोग इस स्विंग को ले लेंगे, तो वो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया होता है। तीनों ही Stoploss सही है, ठीक है, लेकिन Stoploss लेना जरूरी है। सेकंड थिंग इज leverage. तो काफी लोग क्या करते हैं, जैसे ही एक ट्रेड ली, यहाँ पर बाय चांस किसी ने यहाँ पे Entry की और दो दिन में इतना कमाल कर लिया और इतना प्रॉफिट आ गया। जैसे ही इसने यहाँ से ब्रेकआउट दिया थोड़ा सा, तो देखते हो आप यार मैं तो एक काम करता हूँ, इसके ऑप्शंस उठा लेता हूँ, इसके फ्यूचर्स उठा लेता हूँ, डबल एक्स फोर एक्स, या फिर मैं Leverage ले लेता हूँ, मैं इंटरडे में फाइव एक्स Leverage पे काम कर लूंगा या टू एक्स Leverage पे काम कर लूंगा, मैं और क्वांटिटी उठा लेता हूँ क्योंकि ये तो इतना चला है, इतना तो मेरे पास प्रॉफिट है ही, मैं काम करता हूँ थ्री एक्स लेकर इसमें और डबल क्वांटिटी कर लेता हूँ, अब तो ये चलने वाला है क्योंकि तीन चार दिन अगर चल गया तो मेरा तो तीन गुना पैसा हो जाएगा, मैं एक गुना में क्यों रुकूं। लेकिन वही थ्री एक्स के बाद जैसे ही नेक्स्ट डे इसने कैंडल बनाई तो आपका जो प्रॉफिट था वो तीन एक्स के अकॉर्डिंग आपका डाउन जाएगा ना, तो ऑलमोस्ट आपका गया। तो आपको Leverage इस इस तरह से लेनी है, लॉजिकल Leverage होनी चाहिए आपकी। आप Leverage लेते हो अच्छी बात है, ठीक है, कोई इशू नहीं है आप, लेकिन वो लॉजिकल होनी चाहिए कि उसका रिस्क भी आपका डिफाइंड होना चाहिए कि इवन अगर मैं Leverage ले रहा हूँ तो उसके बाद भी मेरी कैपिटल का one percent, two percent, three percent, five percent जो भी आप लेके चलते हो वही जाए। तो आप ऐसा ना हो कि आपका ये बीस परसेंट जा रहा है, आपने फाइव एक्स ली थी तो ट्वेंटी इंटू में फाइव हो गया जीरो, हंड्रेड परसेंट गया। आपने पूरा कैपिटल एक ट्रेड में लगा दिया हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट और फाइव एक्स Leverage, लेकिन ये एग्जैक्ट एक ही दिन में ऐसे झट से गिर गया और आपका पूरा कैपिटल उड़ गया, क्योंकि वो तो फाइव एक्स है तो आपका लॉस भी तो माइनस इंटू में फाइव एक्स होगा ना। जस्ट एक एग्जांपल ले लेते हैं, डॉक्टर रेड्डी, आजकल ये बड़ा न्यूज़ में है, बड़ी चर्चा में है कि इसमें क्या हुआ है। तो किसी ने यहाँ पे लेके बैठा होता कि अरे ये तो ब्रेकआउट देगा, देखो लाइफ टाइम हाई जा रहा है, नहीं निकलता अभी तो छोटी छोटी कैंडल्स बन रही है और एक ही दिन में ये नीचे आया। तो आप देख सकते हो एक ही दिन में ये इतना नीचे गिर गया। तो आप क्या कर लोगे इसमें? आपने अगर देखा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखा तो अच्छी बात है। ये ऐसा नहीं है कि हर आधे घंटे में इतना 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 इस तरह से उतरेगा, हो सकता है एक ही पाँच मिनट में इतना नीचे आ जाए। तो आप क्या करोगे? कुछ नहीं, दस परसेंट डाउन होगा आपका, दस परसेंट इंटू पाँच पचास परसेंट, यानी पूरा फिफ्टी परसेंट गया। लेकिन फिफ्टी परसेंट को आपको रिकवर करने के लिए आपको सपोज आपके पास सौ रुपए थे, आपके वो पचास रुपए रह गए हैं, पचास का वापस सौ करने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट ऊपर जाना है। जाते टाइम तो आपका सिर्फ पचास परसेंट गया, लेकिन आपको फिर से कमाना कितना पड़ेगा, सौ परसेंट। तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो आपको डाउन साइड रिस्क हमेशा मेंटेन रखना है, जो कि मैंने Stoploss की बात की। Stoploss आपको जरूर रखना है, अगर आप FnO करते हो तो आप सिस्टम में रखें। थर्ड गलती क्या करते हैं लोग कि Position Size नहीं लेते। जैसे क्या किया, वही मैंने जब एग्जांपल में दिया कि एक ही आपने ट्रेड ली, आपने पूरा हंड्रेड परसेंट कैपिटल लगा दिया, ठीक है, आपने हंड्रेड परसेंट कैपिटल लगा दिया प्लस आपने Leverage भी ले ली, तो टू हंड्रेड परसेंट। आपको पता ही नहीं है कि यार मैं तो बस कोई भी Leverage बस मुझे लेनी है, या फिर Position Size आपको ये नहीं पता कि मेरा रिस्क कितना होगा। आपको Position Size इसका मतलब है कि आपको रिस्क पे कैलकुलेट करना है। आपने देखा कि मैंने लॉन्ग शॉर्ट प्राइस एक्शन ले रहा हूँ, तो ये मैंने देखा कि यहाँ पे मैं ये हटाता हूँ, तो उसके बाद मैं ज़रा दोबारा लगाता हूँ लॉन्ग लॉन्ग, तो मैंने देखा कि यहाँ पर कि कितना मैं रिस्क ले रहा हूँ, कितना रिवार्ड ले रहा हूँ, ये चीज़ आपकी ज़रूरी होनी चाहिए कि मैं अगर इतना रिस्क लूँ मेरा रिवार्ड उससे हमेशा टू एक्स हो या थ्री एक्स हो। तो इस तरह से आपको काम करना होता है। आपने मान लो आपने जो भी रिस्क लगाया वो आपने हंड्रेड परसेंट लगाया, आप सोच रहे हो कि मुझे टू हंड्रेड परसेंट मिल जाए, तो ये कोई लॉजिक नहीं है। आपने hundred percent by chance stop loss hit हो गया तो क्या करोगे? अगर आपने Stoploss दस परसेंट लिया है और आपने दस परसेंट लिया है और आपका नेक्स्ट वीक नेक्स्ट भी आपने Stoploss हिट हो गया है, नेक्स्ट भी आपका Stoploss हिट हो गया, सपोज आपने पांच बार आपकी Stoploss हिट हो गए, अगर आपने दस दस परसेंट ही लॉस लिया है तो भी आपके पचास परसेंट तो गया ना। तो इसलिए आपको ऐसा कुछ लॉजिकल ले, लेके चलना है कि मैं मेरी एक्यूरेसी अगर पचास पचास परसेंट है तो मैं बीस ट्रेड लेता हूँ तो दस गलत करता हूँ। अगर आपने दस दस परसेंट दस ट्रेड गलत की तो आप तो जीरो हो गए। तो आपको इस तरह से लगाना है कि मैं दो दो परसेंट लगाता हूँ, अगर दस ट्रेड में फर्स्ट मेरी गलत हो गई तो बीस परसेंट जाएगा, नेक्स्ट बीस जो मेरी सही होंगी उसमें मैं रिकवर कर सकता हूँ। तो इस तरह से आपको पहले ही सब कुछ डिफाइन करना है कि मेरा रिस्क कितना हो, कितना मेरी Position Size हो, ठीक है। नेक्स्ट इज जो सबसे बड़ा मुझे इशू लगता है कि FnO. आप क्या करते हो, फर्स्ट ईयर में कोई आया किसी का आपने बस स्क्रीनशॉट देखा, अरे ये तो आज मेरा दो रुपये का कॉल दो सौ रुपये हो गया है, तो यार ये तो मतलब कोई भी नहीं दे सकता ऐसी रिटर्न, तो दो का दो सौ, सौ परसेंट, सौ टाइम्स। तो मैं तो एक काम करता हूँ, मैं भी छोटे छोटे कॉल्स लेना शुरू कर देता हूँ, कभी तो दो सौ परसेंट होगा, जाएगा तो एक पाँच रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, दस बार चला जाएगा, लेकिन हो सकता है मेरा भी दस एक्स, पचास एक्स, सौ एक्स हो जाए, लेना शुरू कर दूँ। लेकिन उसके लिए आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आपको थीटा भी काम करता है, आपने कॉल लेके छोड़ दिया, आपकी मार्केट मूव नहीं कर रही तो इट मीन्स आपका वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। आपने ऑप्शन सेल कर दिया इन केस और एक सडन राइज आ गया तो आपके ऑप्शन में चाहे आप अप साइड में करो डाउन साइड में, जिस साइड भी आपका एक स्पाइक आ गया उस साइड में आप क्या करोगे, आपने ऑप्शन सेल किया हुआ है और उसी डायरेक्शन में आपने स्पाइक आ गया, तो आपको वहां पे भी आपको आना चाहिए कि इसको कैसे मैनेज करते हैं। सिर्फ ये नहीं कि कोई और कर रहा है और आपने बस देखा हाँ कोई ऑप्शन बाय करता है तो मैं भी करना शुरू कर दूं, कोई ऑप्शन सेल करता है तो मैं ऑप्शन सेल करूं। किसी ने कह दिया कि ऑप्शन बाय करो क्योंकि उसमें अनलिमिटेड प्रॉफिट है, लिमिटेड रिस्क है, लेकिन यार उसमें अगर मार्केट मूव नहीं की, जो जिस तरह से अगर आप, मैं आपको दिखा देता हूँ, मार्केट पूरे दो महीनों से एक, एक साथ मतलब एक ही रेंज में है, तो इसका मतलब दो महीनों से तो आपने कुछ नहीं कमाया फिर तो फिर उस टाइम पे क्या होगा, दो महीने तक आपने लॉस ही कर लिया। अगर आपने नेक्स्ट एक महीने कमा भी लिया तो क्या कमाया, दो महीने में आप पचास परसेंट डाउन हो, सौ परसेंट फिर कमा लिया, तो आप तो जीरो पे रहे। या फिर आपने ऑप्शन सेल किया और सडन एक स्पाइक आ गया या सडन एक स्पाइक आ गया, तो उसको कैसे मैनेज करना है। तो पहले आप मार्केट में रहकर सीखें कि एक्चुअली में इनको सबको मैनेज कैसे करना है। अगर ऐसा होता है तो मैनेज क्या करना है। अगर आपको लगता है इनका, इनका, इनके बिना आप अच्छी रिटर्न नहीं कमा पाते तो ठीक है, लेकिन अगर आपको लगता है नहीं यार इसके बिना भी मैं सही, सही कर सकता हूँ, तो आपको इनसे दूर रहना चाहिए at least first three to four years, ठीक है। और ये जो डायरेक्ट Entry कर लेते हैं और सीधा FnO किसी और से पूछ के आप मतलब कुछ काम कर रहे हो और इतना हंड्रेड परसेंट का रिस्क है, यानी आप, अ, एक दिन में ही जीरो हो सकते हो, इतना रिस्क ले रहे हो, वो भी किसी और से पूछ के कि क्या मैं कर लूं, वो तो बोल देगा हाँ, और आपको बोलता है कि यार तुमने मेरे को आपने हाँ क्यों बोला था, उसको वो सिर्फ एक क्लिक करेगा ब्लॉक का कि यार इस पागल को आता भी नहीं है कुछ और मुझसे पूछ रहा है और मुझे ही ब्लेम कर रहा है। या तो उसको खुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, एक्चुअली में जो ट्रेड ले रहा है उसकी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
लेकिन ये सबको लगता है कि हंड्रेड परसेंट मुझे रिटर्न एक दिन में ही मिल जाए। ठीक है, Entry और एग्जिट मैं आपको एक थोड़ा एक एग्जांपल इसके साथ दिखा देता हूँ। Entry और एग्जिट में, ठीक है, Entry आप ये नहीं है कि आप कहीं भी स्टॉक में कहीं भी Entry कर लोगे, ये नहीं है कि मूव कर रहा है तो मैं यार Stoploss, सिर्फ Stoploss देखकर और Entry कर लूंगा कि मैं यार इसको Stoploss ले लेता हूँ Entry. आपको ये भी देखना है कि ये एक लॉजिकल सपोर्ट है इसका और एक लॉजिकल रेसिस्टेंस है, इस पॉइंट पे क्या Entry करना सही बनता है? आप खुद देखो। हाँ, मैं बात करता हूँ कि इसने अभी एक स्विंग तोड़ा है, अच्छा इसको इसने स्विंग तोड़ा है, ये एक ब्रेकआउट है, ठीक है, लेकिन क्या ये एग्जिट पॉइंट है और ये Entry पॉइंट है, तो क्या इस पॉइंट पे Entry बनता है क्या? नहीं बनता। या तो आप यहाँ पे इसको वेट कीजिए या कंसोलिडेशन होने दीजिए या एक प्रॉपर Stoploss लेने दीजिए, मतलब एक ऐसा बन, बन, ऐसा स्ट्रक्चर बनने दीजिए जिसमें Stoploss सही हो। अब इसमें ये नहीं है कि जस्ट यार ठीक है कोई नहीं यार एक बार एक काम करता हूँ यहाँ लेके छोड़ देता हूँ, हो सकता है ये नीचे ही ना आए, वो टच करके निकल जाएगा, आपका कोई लॉजिकल नहीं है। आप सिर्फ ये नहीं सिर्फ या चल कर लेता हूँ इसलिए ट्रेड क्यों करना है। चार हजार स्टॉक्स हैं आपको, आपके पास चार हजार स्टॉक्स हैं, आप जरूरी नहीं है कि इसमें आप पिक करो और इसी को ऐसे स्टॉक को लो जिसमें आपको समझ नहीं आ रहा, सिर्फ इसलिए ले रहे हो ट्रेड के बस यार चल रहा है चल ले लेता हूँ, ये कोई लॉजिक नहीं है। तो ये लॉजिक जो लगा के Entry करते हैं वो गलत है कि मेटल चल रहे हैं तो चलो इसको ले लेता हूँ, पता नहीं है तो भाग रहा है, इतनी अच्छी कैंडल बनाई है, अगले दिन और चल जाएगा, ये कोई लॉजिक नहीं है। जब तक आपके ट्रेड में लॉजिक नहीं है तो आप कुछ भी नहीं है, एक दिन चल जाएगा, दो दिन चल जाएगा, एक दिन ही आपका सौ परसेंट भी ले जाएगा। ठीक है, तो हमने बात कर ली है चार प्रॉब्लम्स की। नेक्स्ट is early exit. तो काफी लोग क्या करते हैं, बस चला ये देखा, हाँ एक अच्छी कैंडल आई है, मेरा यहाँ से यहाँ तक रिस्क रिवार्ड कितना था, मेरा यहाँ से सपोज अगर मेरा रिस्क रिवार्ड था छह रुपए का, तो जैसे ही वन थर्टी टू आया मैं निकल जाऊंगा। ये कोई तरीका नहीं हुआ कि मेरा जैसे वन इस टू वन हुआ या टू इस टू वन हुआ निकल गया। तो ये तो है, आप या तो इंट्राडे कर रहे हो आप जस्ट, या फिर आपको कोई मतलब नहीं है, आप सिर्फ बस एक रूल बनाया हुआ है टू इस टू वन, तो अच्छी बात है। अदरवाइज आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो तो ये तो कोई मतलब नहीं हुआ कि जैसे ही आपका two, two is to one हुआ आप निकल गए। आप अगर स्विंग कर रहे हो तो आपको ये देखना चाहिए कि मेरी, मेरा लॉजिकल कोई एग्जिट हो। मान लो ये एक विक बनाती, इस पे ब्रेकआउट दिया, ये आपका एक रेसिस्टेंस की तरह काम करता है, यहाँ से ये रिजेक्शन होता है तो मानते हैं। लेकिन एक ये मरीबुजू कैंडल बना रहा है या फिर एक अच्छी कैंडल या फिर एक ही कैंडल में ब्रेकआउट दे रहा है, आप एग्जिट कर जाते हो, तो वो लॉजिकल नहीं होता। हाँ, प्रॉफिट बुकिंग बहुत ज़रूरी है, ये मैं मानता हूँ। तो प्रॉफिट बुकिंग के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं ऐसे पॉइंट पे क्या करता हूँ, जैसे ही ये इस पॉइंट पे आएगा और मैं देख रहा हूँ मेटल बहुत अच्छा चल रहा है, तो मैं यहाँ पर फिफ्टी परसेंट बुक कर लूँगा। ये एक लॉजिकल लेवल है, एक लॉजिकल तरीका है प्रॉफिट बुक करने का। यहाँ पर मैं प्रॉफिट बुक करूंगा और उसके बाद देखूंगा नेक्स्ट कैंडल के डाउन जा रही है तो किस तरीके की जा रही है, अप जा रही है तो किस तरीके की जा रही है, उसके बाद ही मैं न्यू Entry या फिर मैं अब मैं, मैं, मैं तैयार हूँ कि ऊपर भी मैं और ऐड करने के लिए, मैं कॉस्ट, कॉस्ट पे मैं मतलब एक्सपेंसिव में ऐड करने के लिए रेडी हूँ, लेकिन अभी के लिए मैं रिस्क नहीं लूंगा। क्यों? मार्केट से जब तक मैं बाहर हूँ तो मैं जीरो लॉस पे हूँ, मेरा कोई लॉस नहीं, लेकिन मार्केट के अंदर हूँ तो मेरे पास कंप्लीट मेरा कुछ भी लॉस हो सकता है।
नेक्स्ट इज एंड लास्ट मैं जो बात करूंगा, आई थिंक मैं बात कर कर चुका हूँ Position Size पे, Stoploss पे, Leverage पर, FnO पे, अर्ली Entry, Early Exit। तो आई थिंक मैं ये सारी बात कर चुका हूँ। छः की छः मैं छः जो मैंने आपको बोला था, छः प्रॉब्लम्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ये है। ऐसे और भी प्रॉब्लम्स होंगी, और भी सॉल्यूशंस होंगे, और भी चीज़ें मैं डिस्कस करता रहूँगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चैनल का नाम है Stock Engineers, और मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लेके आऊँगा। और आप बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे अपना रिस्पॉन्स दीजिए। Thank you.